नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त Vijay Vidrohi। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और अगले सात आठ मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूँगा। Kumari Selja और भूपेंद्र हुड्डा के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, लेकिन Kumari Selja BJP में भी नहीं जा रही हैं। कुल मिलाकर Kumari Selja ने आज जो जवाब दिए हैं उससे bjp की सारी रणनीति ध्वस्त हो गई है और खट्टर हो चाहे नायब सिंह सैनी हो, उनको मुँह की खानी पड़ी है। Kumari Selja के bjp में जाने की अफवाहें उड़ाकर bjp को जो पॉलिटिकल लाभ मिलने की उम्मीद थी वो तो लाभ नहीं मिला, उल्टे जो Kumari Selja ने साफ तौर पर मना कर दिया है और congress के तिरंगे में लिपट कर जाने की बात कही है, उससे bjp को और सियासी नुकसान पहुँचने की आशंका सताने लगी है। आखिर ऐसा जंप करने की क्या जरूरत थी? कुल मिलाकर Kumari Selja आ रही हैं, 25 सितंबर को bjp ज्वाइन कर रही हैं, दलित बहन के साथ अत्याचार हो रहा है, ये सारी बातें कहकर bjp ने खुद ही हार मान ली थी। जनता के बीच मैसेज गया कि नायब सिंह सैनी हो चाहे खट्टर हो, वो 10 साल की bjp की राज्य सरकार पर के कामकाज को आधार नहीं बना रहे हैं, 10 साल के प्रधानमंत्री के शासनकाल को विकास का आधार, वोट का आधार नहीं बना रहे हैं। वो डिपेंड कर रहे हैं कभी केजरीवाल पर, कभी मायावती पर, कभी चंद्रशेखर रावण पर, कभी चौटाला पर, कभी दुष्यंत चौटाला पर और अब Kumari Selja पर। तो जनता में ये मैसेज सीधा चला गया कि bjp चूँकि चुनाव हार रही है इसलिए इस तरह के हथकंडे अपना रही है। और Kumari Selja ने भी आज साफ कर दिया कि उनका कोई इरादा नहीं है। हालाँकि बड़ी बेबाकी से Kumari Selja ने जवाब दिए, उन्होंने स्वीकारा कि पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं है, उन्होंने स्वीकारा कि टिकट वितरण में हुड्डा साहब की इनडायरेक्ट रूप में ज्यादा चली है और इसको किस्मत से जोड़ दिया। उन्होंने ये भी बात कही कि haryana में पार्टी जो जीत रही है, संभावित जीत, उसका श्रेय सिर्फ भूपेंद्र हुड्डा को नहीं जाता, सबके हिस्से में कुछ कुछ चीजें जाती हैं। अपना नाम भी उन्होंने गिनाया कि मेरे हिस्से में भी कुछ जाता है और सबसे ज्यादा कार्यकर्ताओं के हिस्से में जाता है। तो Kumari Selja सामूहिक नेतृत्व की जीत की बात कर रही हैं। <clears throat> आगे उन्होंने एक दो चीजें और साफ कर दी। जब उनसे कहा गया कि आप तो कुछ बोल ही नहीं रही, ढक्कन लगा रही हैं, तो उन्होंने कहा पार्टी के हित के लिए ढक्कन लगाना पड़ता है, और हंस पड़ी वो। दरअसल ये ढक्कन किसके लगा? ये ढक्कन खट्टर, नायब सिंह सैनी के और bjp आला कमान के लग गया है। खट-, ढक्कन। और ये ढक्कन लगा दिया है खुद Kumari Selja ने। bjp के नेताओं को भी शायद इससे सबक लेना चाहिए, सीख लेनी चाहिए कि अगर आप विपक्षी पार्टी के किसी बड़े नेता को लेकर अनर्गल बयान देते हैं तो उसका अंत में जाकर आप ही को नुकसान उठाना पड़ता है, जैसे कि Kumari Selja में दिख रहा है। उपहास उड़ गया, मुंह की खानी पड़ी, मजाक उड़ गया, अब वो मुंह छुपाते नहीं देख रहे। पहले कह रहे थे राजनीति संभावनाओं का खेल है, Kumari Selja आजकल में ज्वाइन करने वाली हैं, हमारी तरफ से दरवाजे खुले हुए हैं। और Kumari Selja ने साफ कर दिया कि अगले दो तीन दिनों में तो वो चुनाव प्रचार के लिए उतरने वाली हैं। rahulgandhi का चुनाव प्रचार शुरू हो रहा है, priyankagandhi का haryana में शुरू हो रहा है और सब जगह वो deependrahooda के साथ, rahulgandhi के साथ, priyankagandhi के साथ मंच पर नजर आएंगी। कुल मिलाकर haryana की नब्बे में से सत्रह सीटें दलितों के लिए सुरक्षित सीट है और दलितों की सबसे बड़ी नेता Kumari Selja है। पिछली बार दो हज़ार उन्नीस के विधानसभा चुनाव में congress को सत्रह में से सात सीटें मिली थी, bjp को पांच सीटें मिली थी, दुष्यंत चौटाला को चार मिली थी, एक निर्दलीय जीता था जो इस समय congress के टिकट पर चुनाव लड़ रहा है। Kumari Selja में congress में है, मजबूती के साथ congress में है, तो इससे साफ है कि इस बार सत्रह में से सात की जगह congress दस बारह, कुछ लोग कह रहे हैं चौदह तक सीटने जीतने की स्थिति में है। और फिर वो महिला भी है और महिला वोटरों पर भी वो अपना असर रखती हैं। Kumari Selja को दुख इस बात का था कि टिकट वितरण में एक तरफा ढंग से हुड्डा की चली और उन वो अपने दो खास लोगों को टिकट दिलाना चाहती थी जिनके बारे में घोषणा भी कर चुकी थी, लेकिन उनको टिकट नहीं मिला। Kumari Selja को दर्द इस बात का था कि पार्टी ने जब अपना सात गारंटी पत्र जारी किए दिल्ली से, तो उनको एक सामान्य नेता, एक फॉर्मल सी कॉल कर दी गई, वो निमंत्रण दिया गया, जबकि congress के बड़े नेता को आना चाहिए था। सबसे बड़ा दुख तो Kumari Selja का ये है कि deependrahooda को तब तत्काल आकर सफाई देनी चाहिए थी जब उनके एक कथित समर्थक के कथित समर्थक ने Kumari Selja के लिए जातिगत टिप्पणी कर दी थी और हुड्डा को अपनी सफाई देने में दो ढाई दिन लग गए थे। ये बात तो साफ है, लेकिन अब खट्टर साहब और नायब सिंह सैनी का धन्यवाद देना चाहिए, शुक्रिया अदा करना चाहिए Kumari Selja को। आप कहेंगे क्यों? वो तो बदनाम करने की कोशिश कर रहे थे, संदिग्ध बनाने की कोशिश कर रहे थे। भले ही बदनाम करने की कोशिश कर रहे हों, लेकिन इनडायरेक्ट रूप में उन्होंने भला कर दिया congress का भी और Kumari Selja का। Kumari Selja की जो नाराजगी है, नाखुशी है, उसको जो आला कमान गंभीरता से नहीं ले रहा था, अब वो आला कमान ने गंभीरता से लेना शुरू कर दिया है और उनकी तकलीफों का निवारण का भी इंतजाम किया गया है।
आला कमान अब कान धरने लगा है, उनकी नाराजगी को लेकर, उनकी गैर मौजूदगी को लेकर गंभीर हो गया है आला कमान, जो खट्टर के बयानों से पहले गंभीर नहीं हो रहा था। हो सकता है भूपेंद्र हुड्डा ने हवा उड़ा रखी हो कि शैलजा अगर साथ आती हैं तो सत्तर सीटें जीतेंगे, शैलजा अगर साथ नहीं आती है तो पैंसठ सीटें जीतेंगे, क्या फर्क पड़ता है। लेकिन ये हो सकता है कहा गया हो, वैसे मुझे नहीं लगता, क्योंकि भूपेंद्र हुड्डा अपने पॉलिटिकल करियर का आखिरी चुनाव लड़ रहे हैं और वो चाहते होंगे कि जब टिकट वितरण में उनकी चली, नीति रणनीति नारा बनाने में उनकी चल रही है, तो सरकार भी congress की हर कीमत पर बनानी पड़ेगी और ऐसे में Kumari Selja का साथ लिया जाना जरूरी है। उनसे नाराजगी, उनको नाराज करके हुड्डा कोई बहुत अच्छा इंप्रेशन नहीं देते और हुड्डा इस तरह के व्यक्तित्व, व्यक्तित्व वाले हैं भी नहीं। Kumari Selja के पिता बड़े ईमानदार हुआ करते थे, congress के बड़े नेता हुआ करते थे। Kumari Selja नाराज गुट में हमेशा से शामिल रही हैं, लेकिन कभी भी पार्टी विरोधी कोई कार्रवाई नहीं की। अभी भी देखिए, अभी एक टेलीविजन चैनल को दिए इंटरव्यू में उन्होंने संकेतों में अपना दर्द बताया, खुलकर उन्होंने कभी कोई हुड्डा के खिलाफ कोई बयान आज तक जारी नहीं किया है। इस बात का ध्यान भी खट्टर साहब को रखना चाहिए था जब वो एक तरफा सपने बुन रहे थे, जैसे कि Kumari Selja आ गई और एंटी इनकम्बेंसी इस कदर modi सरकार, खट्टर सरकार या नायब सिंह सैनी सरकार या bjp सरकार के खिलाफ है कि इस तरह का वोट बांटने की कोशिशें उनकी सफल होती नहीं दिख रही और जनता पर भी असर होता हुआ उसका दिख नहीं रहा है। अब दलितों में वैसे मायावती बहुत बड़ी दलित नेता रही हैं, लेकिन haryana में कुल मिलाकर उनकी खूब चली नहीं है। मुश्किल से कभी एक विधानसभा सीट से अब चुनाव जीतती रही हैं, बाकी जगह तो उनकी पार्टी की भी जमानतें जब्त होती रही हैं। अब Kumari Selja ने जो आज कहा है उससे bjp फिर बैकफुट पर आ गई है और फिर एक बार माहौल congress के पक्ष में बनना शुरू हो गया है। जो पिछले कुछ दिनों में कुछ कहा जा रहा था कि चीजें ढलान पर हैं, यानी आज से पंद्रह बीस दिन पहले जो पत्रकार congress को पैंसठ से सत्तर सीटें दे रहे थे, पिछले दो तीन दिन में उन्होंने कहना शुरू कर दिया था कि congress पचपन के आसपास आएगी। आज सुबह मेरी कुछ पत्रकारों से बात की तो उनका कहना था कि साठ पार तो हंड्रेड परसेंट जाएगी और bjp तो सम्मानजनक हार का कोई फार्मूला निकालने में लगी है ताकि शर्मनाक हार नहीं हो।